एक और जहां किसान न्यूनतम समर्थन मूल्य और कृषि कानून को लेकर आंदोलन कर रहे हैं, वहीं पूर्णिया के किसान न्यूनतम समर्थन मूल्य पर अपना अनाज बेचकर लाभ कमा रहे हैं। पूर्णिया के पैक्स में धान की खरीदारी सरकारी दरों पर की जा रही है। देखिए ये रिपोर्ट। पूर्णिया के हरदा पंचायत में पैक्स के द्वारा न्यूनतम समर्थन मूल्य पर धान की खरीदारी की जा रही है। लिहाजा किसानों को जहां बिचौलियों से मुक्ति मिली है, वहीं उन्हें बेहतर लाभ भी मिल रहा है। किसान एक हजार आठ सौ छियासठ रुपया प्रति क्विंटल अपना धान पैक्स में बेच रहे हैं। किसानों की माने तो महज 48 घंटे के अंदर उनके खाते में पैसा आ जा रहा है, जिससे वे काफी खुश हैं।
यहाँ का किसान है और मेरे बगल में इस पंचायत पंचायत में मेरा घर है और यहाँ पर हम लोग पैक्स में धान देते हैं, जो उपजाते हैं सो पैक्स में देते हैं। बिचौलिए के हाथ में हम लोग नहीं देना चाहते हैं और बेचना भी नहीं चाहते हैं। पैक्स का जो दाम है वह अठारह सौ अड़सठ रुपया है, जिसमें कि 48 घंटा के अंदर में हम लोग को पेमेंट मिल जाता है। और बिचौलियों के हाथ में जाने पर जो है कि वह पेमेंट हम लोग को आठ दिन पे मिलता है और यह रेट भी नहीं मिलता है, उसमें बहुत कम रेट है। इसलिए हम लोग बिचौलिए के हाथ में नहीं जाना चाहते, हम लोग को पैक्स के माध्यम से ही बेचना पसंद करते हैं और यही रहना भी चाहिए।
तो जो सरकार जो कह रही है कि समर्थन मूल्य मिलेगा वो मिल रहा है।
जी हाँ, हम लोग को समर्थन मूल्य मिल रहा है।
और भी फसल का समर्थन मूल्य या इस तरह की खरीदारी होनी चाहिए।
जी हाँ, हम लोग के यहाँ पर अगर मक्का का अगर समर्थन मूल्य दे दे सरकार और पैक्स के माध्यम से खरीदावे तो हम लोग का किसान, खास करके बिहार के किसान जो खुशहाल हो जाएगा, अगर मक्का का समर्थन मूल्य दे दे किसान को तो।
हम किसान जो है यहाँ पर धान देने के लिए पैक्स में डायरेक्ट आए हैं। हम लोग जो है अठारह सौ अड़सठ रुपया जो समर्थन मूल्य है उसका यानी रेट दे रहा है और हम लोगों का पेमेंट जो है अड़तालीस घंटे के अंदर यानी हो जाता है तुरंत यानी। और यहाँ हम लोगों को कहीं कोई चीज़ का दिक्कत नहीं होता है, सब चीज़ में यानी डायरेक्ट हम लोग पैक्स में दे रहे हैं धान को।
तो बिचौलिए के हाथ में नहीं बेचते हैं।
ना हम लोग डायरेक्ट दे रहे हैं, यानी बिचौलिए के हाथ में नहीं, डायरेक्ट दे रहे हैं पैक्स में।
किसान, सभी किसान यही कर रहा है।
हाँ, सभी किसान यही कर रहा है।
वहीं पैक्स संचालक कहते हैं कि अब किसानों की बिचौलियों के चंगुल में नहीं जाना पड़ रहा है। यहाँ के किसान अपना धान पैक्स में ही बेचते हैं। बस धान की साफ सफाई और नमी की गुणवत्ता का ख्याल रखा जाता है। साथ ही 48 घंटे के अंदर उनके अकाउंट में राशि दे दी जाती है।
सरकार का कुछ सिस्टम है और उस सिस्टम में मान लिया जाए नवंबर में, ये सही बात है नवंबर में से धान शुरू होनी चाहिए, लेकिन मॉइस्चर के वजह से हम लोग नहीं खरीद पाते हैं क्योंकि इसका अरवा चावल बनता है और मॉइस्चर रहने के बाद अरवा चावल टूट जाता है, भूसा डस्ट उसमें ज़्यादा बनता है। तो जब तक धान हम लोगों को सूखा सत्रह परसेंट, मतलब इसका जो मानक है सत्रह परसेंट तक जब तक नहीं मिलेगा हमको धान, तो उसका चावल सही नहीं हो पाएगा, सही नहीं बनेगा। धान को सूखा सुखा करके उसके बाद साफ सुथरा करके लेके आता है बेचने के लिए। और जो समर्थन मूल्य है, समर्थन मूल्य का लाभ उसको देते हैं।
पेमेंट कर देते हैं। पेमेंट का मूड क्या है?
पेमेंट का अड़तालीस घंटे का है पेमेंट हमारा।
अकाउंट में चला जाता है।
हालांकि इसमें जो है रोटेशन है, रोटेशन के आधार पर हम लोग काम करते हैं। मान लिया एक लॉट बना करके दिए, उसका चावल गिर गया, फिर वह अकाउंट में मेरा पैसा आता है तो फिर जो है कि दूसरे किसान का खरीदते हैं।
बहरहाल किसान को उनकी उपज का उचित मूल्य मिल रहा है। वहीं किसान को समय पर फसल की राशि भी उपलब्ध हो रही है, जिससे किसान खुश हैं और आगे भी अपनी फसल को पैक्स में बेचने की बात कह रहे हैं। पूर्णिया से अमित कुमार की रिपोर्ट।